हेलो एवरीवन, आज की वीडियो में बात करेंगे Coreopsis flower plant के बारे में। बहुत ही प्यारे से फूलों वाला प्लांट होता है, इसके ऊपर कई रंगों के फूल खिलते हैं। यहाँ पे देखिए मेरे पास जो फूल हैं येलो कलर के हैं, लेकिन इसमें और भी कई रंगों के फूल खिलते हैं। हमारे यहाँ पे जितने भी फूल खिले हुए हैं इनका साइड का पैटर्न येलो है और बीच में डार्क येलो है, लेकिन इसमें और भी कई रंग आते हैं। जैसे यहाँ पे देखिए ये साइड का पैटर्न इनका येलो है और बीच से रेड है। तो यहाँ पे भी इसी तरह से फूल खिले हुए हैं। तो कई रंगों के फूल इस फ्लावर प्लांट के ऊपर आते हैं, जिनमें रेड और मैरून येलो ये तीन ही पैटर्न ज़्यादातर देखे जाते हैं। Coreopsis flower plant को हम बीज से ग्रो करते हैं और इसके छोटे-छोटे जो बेबी प्लांट होते हैं उनको डिवाइड करके भी हम लगा सकते हैं। जब भी इसको बीज से लगाना हो तो सितंबर अक्टूबर में इसके बीज लगा लिए जाते हैं, उनकी नर्सरी तैयार कर ली जाती है। कुछ इस तरह के बीज Coreopsis flower plant के होते हैं। येलो कलर के जो फूल हैं उनके बीज मैंने पहले से कलेक्ट करके रखे हुए हैं। तो इस तरह से बीज हो जाते हैं। जैसे इनके जो फूल हैं सूख जाते हैं, सूख कर मुरझा जाते हैं, तब हमें इनके बीज नेक्स्ट सेशन के लिए रख लेने चाहिए। लेकिन जैसे हमारे गार्डन में एक बार ये प्लांट लग जाता है तो इसके बीज खुद ब खुद ही नीचे गिर जाते हैं और बहुत ज़्यादा प्लांट अपने आप ही तैयार हो जाते हैं। मेरे पास इतने ज़्यादा फ्लावर प्लांट है, देखिए सारे जो इसके बीज हैं अपने आप ही गिरते रहते हैं और वहीं से नए फ्लावर प्लांट तैयार हो जाते हैं। बहुत ज़्यादा प्लांट मेरे गार्डन में लगे हुए हैं। आगे बात कर लेते हैं इसकी केयर के बारे में कि इसको कैसी जगह पे रखें, कौन सा फर्टिलाइज़र दें जिससे कि हमारे गार्डन में ये प्यारे प्यारे फूल खिलते रहें। तो ये जो Coreopsis flower plant होता है इसको ऐसी जगह पे रखना चाहिए जहाँ इसको पूरे दिन की धूप मिले। मैंने इसको मिट्टी में लगाया हुआ है, गार्डन में लगाया हुआ है। अगर इसको हम गमले में लगाएं तो भी इसको धूप वाली जगह पे रखना चाहिए। जितनी ज़्यादा धूप मिलेगी इसके ऊपर उतने अच्छे से फ्लावरिंग होगी। आगे बात कर लेते हैं इसमें वाटरिंग की। तो Coreopsis flower plant में पानी की कमी नहीं होनी चाहिए। अगर इसमें पानी ज़्यादा भी हो जाए तो इसमें कोई फ़र्क नहीं पड़ता, क्योंकि समर सीजन में फूल देने वाला ये प्लांट है, इसमें पानी ज़्यादा हो जाए तब भी कोई इसको फ़र्क नहीं पड़ता। तो पानी की कमी तो नहीं होनी चाहिए। अगर पानी की कमी होगी तो ये प्लांट सूखने लग जाएगा और इसमें जो फूल हैं वो भी अच्छे से खिल नहीं पाएंगे। तो पानी की कमी इस प्लांट में नहीं होनी चाहिए, क्योंकि इसके फूल इतने खूबसूरत होते हैं जैसे तितलियों के पंख होते हैं। बहुत ही प्यारे प्यारे इसके फूल होते हैं। इसके फूल पॉलिनेटर्स को भी अपनी ओर आकर्षित करते हैं। मॉर्निंग के टाइम तो इसके ऊपर बहुत ज़्यादा तितलियां और मधुमक्खियां आती रहती हैं। तो अब बात कर लेते हैं इसमें फर्टिलाइज़र डालने की।
Coreopsis flower plant को जब हम बीज से ग्रो करते हैं, चाहे इसके जो प्लांट है उनको डिवाइड करके अलग अलग लगाते हैं तो जो मिट्टी तैयार करते हैं वो वेल ड्रेन मिट्टी होती है। वेल ड्रेन मिट्टी में पहले से ही कंपोस्ट अच्छी मात्रा में मिला दिया होता है। तो अब इसमें जो फर्टिलाइज़र हमने डालना है वो लिक्विड फर्टिलाइज़र, जैसे banana peel fertilizer, onion peel fertilizer दे सकते हैं या फिर किचन वेस्ट का फर्टिलाइज़र। लेकिन देना जो भी फर्टिलाइज़र देना हो वो लिक्विड फॉर्म में ही देना चाहिए, क्योंकि समर सीजन है, गर्मियों के मौसम में हमें लिक्विड फर्टिलाइज़र का ज़्यादा से ज़्यादा इस्तेमाल करना है। दस दस दिन के बाद हमें अपने प्लांट में लिक्विड फर्टिलाइज़र डालते रहना चाहिए। इससे प्लांट की ग्रोथ भी अच्छी होती है और फ्लावरिंग भी अच्छी मात्रा में होती रहती है। जैसे ही प्लांट के ऊपर फूल खिलने के बाद मुरझा जाते हैं, सूख जाते हैं, तब हमें इनकी डेड हेडिंग कर देनी है। इसकी जो फ्लावर स्टिक है उसी को निकाल देना है, तभी इसमें न्यू न्यू फ्लावर स्टोक निकलती रहती है और उन्हीं के ऊपर ज़्यादा से ज़्यादा फूल खिलते हैं। Coreopsis flower plant की अच्छी देखभाल के लिए इसको हमें फुल सनलाइट में रखना है। पूरे दिन की धूप में अच्छे से फ्लावरिंग करता है प्लांट। पानी की कमी इस प्लांट में नहीं होनी चाहिए और मुरझाए हुए फूलों की डेड हेडिंग करते रहना चाहिए। अच्छे से इसमें फर्टिलाइज़र डालना चाहिए। इसमें कंपोस्ट एक बार ही दें, बार बार इसमें कंपोस्ट नहीं डालना है और लिक्विड जो फर्टिलाइज़र है वो इसमें डालते रहना चाहिए। महीने में दस दो या तीन बार इसमें फर्टिलाइज़र देते रहना चाहिए। बहुत अच्छे और प्यारे प्यारे फूल इस प्लांट के ऊपर आते हैं जो पॉलिनेटर्स को अपनी ओर आकर्षित करते हैं। तो आज की वीडियो में हमने डिस्कस की Coreopsis flower plant के बारे में, जिसको कि हम बटरफ्लाई फ्लावर्स भी कहते हैं और ये बहुत ही प्यारे प्यारे फूलों वाला प्लांट है।